नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम उपवास के बारे में जानकारी जानेंगे कि उपवास क्या होता है और किसे करना चाहिए तथा किन बीमारियों में करना चाहिए। उपवास को आयुर्वेद में लंघन कहते हैं, दूसरी भाषाओं में fasting और व्रत भी कहते हैं। उपवास करना एक तरह का अभ्यास होता है जिसकी टाइमिंग आठ घंटे, चौबीस घंटे या इससे ज़्यादा भी हो सकती है। शरीर की और रोग की अलग-अलग अवस्थाओं में fasting की टाइमिंग अलग-अलग होती है। उपवास के दौरान खाने पीने की फूड आइटम का परहेज करना होता है। अन्य शब्दों में कहा जाए तो डाइजेशन सिस्टम यानी पेट को कुछ टाइम के लिए आराम देना है। उपवास करने का मुख्य उद्देश्य शारीरिक शुद्धि, मानसिक शुद्धि और अध्यात्म शुद्धि करना होता है। उपवास भी कई प्रकार का होता है जिसके बारे में हम अगली वीडियो पार्ट टू में जानेंगे, जिसमें रोग के अनुसार अन्न जल का परहेज या डाइट को फॉलो करना होता है। डियर फ्रेंड्स, गलत खान पान और गलत दिनचर्या के कारण शरीर में दोषों की विकृति होती है, जिससे शरीर में दूषित द्रव्य और विषैले तत्व बढ़ने लगते हैं। इनका सीधा असर शरीर को जीवित रखने वाली प्राण ऊर्जा पर पड़ता है। एक टाइम आने पर शरीर में कई प्रकार के रोग विभिन्न रूपों में उभरते हैं, जो पास्ट टाइम में की गई गलतियों और भूलों का ही एक परिणाम है। अब प्रश्न उठता है कि उपवास करने से क्या होता है। उपवास करने से शरीर में जो विषैले तत्व इकट्ठे हो गए हैं उनका नाश होता है। चलिए साधारण शब्दों में समझते हैं। अपने आसपास आपने देखा होगा कि जब कोई पशु रोग की अवस्था में होता है तो वह खाना पीना छोड़ देता है और कुछ ही दिनों में हेल्दी हो जाता है, क्योंकि उसके द्वारा उपवास करने से रोग को पैदा करने वाले जो दूषित द्रव्य थे वो नष्ट हो गए हैं। उपवास के दौरान बॉडी में बहुत सारे बदलाव आते हैं। ग्रोथ हार्मोन्स की प्रोडक्शन इंक्रीज होती है, फैट बर्न होती है, एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल और शुगर कम होती है, इन्फ्लेमेशन डिक्रीज होती है और हीलिंग प्रोसेस बड़ी तेज़ी से इंक्रीज होती है। डैमेज सेल हील होना शुरू हो जाते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो उपवास आपके शरीर के लिए कई सारे health benefits लेकर आता है। अब जानते हैं कि उपवास किसे और किन रोगों में करना चाहिए। वैसे उपवास सभी को ही करना चाहिए, परंतु कुछ कंडीशन में करना अनिवार्य हो जाता है। नंबर वन, लोगों को प्रमेह की शिकायत रहती है, वे उपवास करें। प्रमेह में बार-बार पेशाब निकलता है और पेशाब के साथ शरीर की धातुएं भी निकलती हैं। पेशाब की प्रकृति गंदली प्रतीत होती है। इस अवस्था में उपवास करने से आपको राहत मिलेगी। नंबर टू, जिनके पेट की जठराग्नि मंद है और शरीर में आम विष फैल गया है। जब पेट की जठराग्नि मंद हो जाती है तो खाना पूरी तरह से डाइजेस्ट नहीं होता। डाइजेशन पाथ खाए गए भोजन को पूरी तरह से पचाने की कोशिश करता है, मगर मंद जठराग्नि उसे पूरी तरह से नहीं पचा पाती, जिस वजह से एक विषैला तत्व तैयार होता है जिसे आम विष कहते हैं। यही विषैला तत्व धातुओं और मलों के साथ मिक्स होकर शरीर में फैलता है और कई सारे रोगों को जन्म देता है। नंबर थ्री, जिनके शरीर में चमड़ी का कोढ़ जैसा भयंकर रोग हो गया है, इस अवस्था में चमड़ी गलने सड़ने लगती है। नंबर फोर, जिनके शरीर में स्थूलता अधिक है, मोटापा है, थकान सुस्ती छाई रहती है, बुद्धि में मंदता का गुण बढ़ गया है, शरीर में तामसिकता बढ़ी हुई है। नंबर फाइव, ऐसे लोग जिनके शरीर में स्निग्धता अधिक है, जो चिकनाहट के रूप में प्रतीत होती है, चर्बी अधिक मात्रा में है। नंबर सिक्स, विसर्प रोग हो गया है, जिसमें चमड़ी पर लाल चकत्ते होते हैं, तेज बुखार, सर दर्द होता है। ये एक प्रकार का संक्रमण रोग होता है। नंबर सेवन, ऐसे लोग जिनके शरीर में जगह जगह फोड़े फुंसियाँ हो रही हैं, गांठें बन रही हैं, ऐसी अवस्था में जगह जगह मवाद इकट्ठी होकर गांठें बनती हैं जो शरीर पर साफ नजर आती हैं। नंबर एट, जिनके निचले अंग गतिहीन हो गए हैं, जाम हो गए हैं। नंबर नाइन, जो लोग प्लीहा तिल्ली के रोगों से परेशान हैं। नंबर टेन, बुखार होने पर भी उपवास करना चाहिए। ये सब जानकारियाँ आयुर्वेद के ग्रंथ अष्टांग हृदय में बताई गई हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कि उपवास क्या होता है, उपवास किसे और क्यों करना चाहिए। अंत में मेरी आपको एक सलाह है, वीडियो में जानकारी को अंडरस्टैंड करने के बाद अपने नज़दीकी सलाहकार डॉक्टर से अपनी बीमारी के अनुसार डिस्कशन ज़रूर करें कि मुझे उपवास किस रूप में करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको वीडियो में बताई गई जानकारी नॉलेजेबल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके अपनी शारीरिक परेशानी भी ज़रूर बताएं तथा मेरे channel healthy lifestyle with Raman को भी सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि इस चैनल पर मैं आपको हेल्दी लाइफस्टाइल, योग, आयुर्वेद की जानकारियाँ दूंगा। ये सब जानकारियाँ आपकी ज़िंदगी में बदलाव अवश्य लाएंगी और रोगों से बाहर निकलने में आपकी हेल्प करेंगी। Thanks, stay safe, करो योग और रहो हमेशा निरोग।